दोस्तों YouTube की तरफ से एक कमाल का न्यू अपडेट आ गया है, एक गजब का फीचर्स YouTube ने लॉन्च कर दिया है और इसका नाम है YouTube product tagging यानी tag products. और इस अपडेट से क्या होगा दोस्तों, यानी इस फीचर से क्या होगा कि आप अपने YouTube channel की जो अर्निंग है ना उसको बहुत ज्यादा इंक्रीज कर पाएंगे, यानी अपने YouTube channel की जो कमाई है ना उसको बहुत ज्यादा आप बढ़ा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि ये अपडेट मुझे मिल गया है मेरे चैनल पे, इसलिए मैं वीडियो बना के बता रहा हूं ताकि आप लोगों को भी अच्छे समझ में आ जाए और आप भी अपने यूट्यूब चैनल की जो अर्निंग है ना उसको ज्यादा से ज्यादा इंक्रीज कर पाए। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो हम बात करेंगे कि आखिर यूट्यूब का जो ये नया अपडेट आया है tag products, यह क्या अपडेट है, इसका क्या मतलब होता है, इसको कैसे यूज किया जाता है और ये अपडेट किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा, इसके लिए चैनल पे क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, सब कुछ आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा। तो अपडेट दोस्तों नया है और काफी अच्छा अपडेट है, इसलिए वीडियो को ध्यान से एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको अपडेट अच्छे समझ में आ जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर ये tag product का जो अपडेट है यह क्या है, इसका क्या मतलब होता है। तो दोस्तों देखिए, जैसे बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं क्या करते हैं, अफिलिएट मार्केटिंग करते हैं, जैसे अमेजन वगैरह से अफिलिएट मार्केटिंग करते हैं और उस प्रोडक्ट का लिंक अपने यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देते हैं और उस लिंक से जब भी कोई क्लिक करता है, उस प्रोडक्ट को बाय करता है तो उसको अच्छा खासा इंसेंटिव मिलता है, यानी उसकी अर्निंग मिलती है, एक तरीके से उसको पैसे का कमीशन दिया जाता है। तो दोस्तों इसी को देखते हुए यूट्यूब ने भी यह नया फीचर्स लॉन्च किया है, एक नया अपडेट किया है जिसका नाम है tag product. यानी फ्रेंड्स, आपको अपने यूट्यूब के वीडियो में कोई लिंक तो नहीं डालना होगा, लेकिन हाँ किसी प्रोडक्ट को आप टैग कर सकते हैं। किसी प्रोडक्ट मतलब किसी भी टाइप का प्रोडक्ट टैग कर सकते हैं, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट हो या कोई ब्यूटी का प्रोडक्ट हो या कोई साड़ी वगैरह हो, किसी भी टाइप का प्रोडक्ट को टैग कर सकते हैं। अब दोस्तों इसको मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताता हूं और इसको कैसे यूज करना है आप बोलेंगे तो बाद में मैं एक वीडियो बना दूंगा, लेकिन आपको पहले अपडेट मैं बता दूं कि क्या अपडेट है, ठीक है, ध्यान से सुना। जैसे दोस्तों मान लीजिए मैं वीडियो बना रहा हूं, ठीक है, तो मैं अपनी कोई भी वीडियो बनाऊंगा, लॉन्ग वीडियो, शॉर्ट वीडियो, उसमें मैं किसी भी प्रोडक्ट को टैग कर सकता हूं या लाइव स्ट्रीम में भी किसी प्रोडक्ट को टैग कर पाऊंगा और उस प्रोडक्ट को मैं टैग वाले प्रोडक्ट को मैं पिन भी कर पाऊंगा और अपने यूट्यूब वीडियो के एंड स्क्रीन में भी उस प्रोडक्ट को लगा पाऊंगा। और दोस्तों प्रोडक्ट की बात करें तो मैं जैसे कोई मोबाइल का गैजेट्स लगा सकता हूं या मोबाइल लगा सकता हूं, कोई ब्यूटी का प्रोडक्ट, साड़ी वगैरह, कुछ भी एक टेक्निकल प्रोडक्ट हो, कुछ भी आप आ, मैं अपने यूट्यूब वीडियो में टैग कर सकता हूं। और मैं मिनिमम जो है ना आप कुछ एक दो तीन चार या मैक्सिमम आप तीस प्रोडक्ट एक साथ एक वीडियो में कर भी सकते हैं, यानी एक वीडियो में आप मैक्सिमम तीस प्रोडक्ट को आप टैग कर सकते हैं। अब दोस्तों इससे क्या होगा, ध्यान से सुना। जैसे कि मान लीजिए मैंने अपने यूट्यूब की वीडियो में मुझे अपडेट मिल गया, मैंने किसी प्रोडक्ट को टैग करके रखा है या बहुत सारे प्रोडक्ट को टैग करके रखा है, तो मैं जब वीडियो स्टार्ट करूंगा तो मेरे वीडियो के नीचे यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको एक tag product का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे I card आता है ना, उसी तरीके से वीडियो के नीचे में tag product का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर उस पर कोई क्लिक करेगा तो बहुत सारे प्रोडक्ट उसके सामने ओपन हो जाएंगे जिसको मैं टैग किया रहूंगा और उस प्रोडक्ट को वो देख सकता है। जब भी उस प्रोडक्ट पे वो क्लिक करेगा तो मुझे कमीशन मिलेगा, एक तरीके से मेरे यूट्यूब चैनल की अर्निंग बढ़ेगी। तो इसी तरीके से आप भी अपने यूट्यूब के चैनल पे कर सकते हैं और अगर उस प्रोडक्ट को कोई परचेज करता है तो भी हो सकता है फ्रेंड्स आपको बहुत अच्छी खासी अर्निंग होगी। लेकिन कितनी अर्निंग होगी यूट्यूब ने अभी इसके बारे में कोई खुलासा नहीं किया है। आने वाले टाइम पे यूट्यूब आपको हो सकता है बता देगा कि आपको अर्निंग होगी कि नहीं। लेकिन जहां तक मुझे पता दोस्तों इसमें भी बहुत, अगर किसी प्रोडक्ट को बाय करते हैं तब भी दोस्तों आपकी अर्निंग बहुत ज्यादा इंक्रीज होगी। लेकिन हाँ दोस्तों, यहाँ पे सबसे अच्छा अपडेट यह है कि उस प्रोडक्ट को कोई देखता है, सिर्फ उस पर क्लिक करेगा तब भी आपकी इनकम होगी। तो बहुत ही अच्छा यूट्यूब ने यह अपडेट किया है। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं कि आखिर यह प्रोडक्ट को आ, मतलब कि इस फीचर्स को आप कैसे यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों इस फीचर्स को यूज करने के लिए यानी tag product को यूज करने के लिए आप दोस्तों दो तरीके से यूज कर पाते हैं आ, कर सकते हैं। एक होता है ऑटोमेटिक, एक होता है मैनुअली। पर उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आखिर यह अपडेट आपको देखने को कहां मिलेगा। सो फ्रेंड्स ये अपडेट आपको कई जगह पे देखने को मिलेगा, सभी जगह पे देखने को मिलेगा। आपके अपने यूट्यूब ऐप में देखने को मिलेगा। जब आप यूट्यूब ऐप से वीडियो अपलोड करते हैं तो सबसे नीचे में tag product देखने को मिलेगा। इसके अलावा जब आप यूट्यूब पे वीडियो वाई टी स्टूडियो में जाएंगे, वहां से जब वीडियो अपलोड करते हैं, टैग वगैरह लगाते हैं, तो भी दोस्तों वहां पे सबसे नीचे में tag product देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर डेस्कटॉप साइट पर आप जाते हैं तो वहां पे दोस्तों अपने यूट्यूब वीडियो में जब आप एंड स्क्रीन I card लगाने जाते हैं तो वहां पे भी दोस्तों प्रोडक्ट नाम से देखने को मिलेगा। इसके अलावा लैपटॉप कंप्यूटर से जहां से भी आप जाएंगे तो यह फीचर्स आपको देखने को मिलेगा जहां पर आप एंड स्क्रीन I card वगैरह लगाते हैं। यानी सभी जगह पे आपको ये फीचर्स देखने को मिलेगा। आप लॉन्ग वीडियो, शॉर्ट वीडियो या लाइव स्ट्रीम वाले वीडियो, सभी जगह पे आप प्रोडक्ट को टैग कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स अब मेन पॉइंट की बात कर लेते हैं कि यह जो प्रोडक्ट है ना, आप इसको कैसे यूज कर सकते हैं, कैसे अपने यूट्यूब वीडियो में लगा सकते हैं। तो इसको लगाने के दो तरीके हैं, एक है ऑटोमेटिक, एक है मैनुअली। ऑटोमेटिक में दोस्तों क्या होगा, अगर आप ऑटोमेटिक सेलेक्ट करके रखेंगे तो आप जिस टाइप की वीडियो बना के रखेंगे, यानी जैसा कंटेंट आप बना के रखेंगे उस कंटेंट के हिसाब से आपके यूट्यूब के वीडियो में बहुत सारे प्रोडक्ट यूट्यूब टैग कर देगा और आप उसको देख भी सकते हैं, बहुत सारे ऑडियंस भी या व्यूअर्स भी उसको देख सकते हैं। और आप चाहे तो बाद में उस प्रोडक्ट को डिलीट वगैरह भी कर सकते हैं, चेंज वगैरह भी कर सकते हैं। अब दूसरी बात करें दोस्तों मैनुअली। मैनुअली दोस्तों आप अपने यूट्यूब वीडियो जब अपलोड करते हैं उसमें प्रोडक्ट को टैग कर सकते हैं। मैक्सिमम आप तीस प्रोडक्ट को टैग कर पाएंगे और जब आप प्रोडक्ट को टैग कर देंगे सो फ्रेंड्स वो आपकी वीडियो के नीचे शो होगा या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी शो हो सकता है और वहां पे आपका I card जैसे वहां पे शो होगा एंड स्क्रीन में, जैसे वीडियो के नीचे स्टार्टिंग में ही, और वहां पे फ्रेंड्स वो आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये मैनुअली भी लगा सकते हैं और जब आप लगा लेंगे तो कोई प्रोडक्ट को आप बाद में एडिट करना चाहें, चेंज करना चाहें, डिलीट करना चाहें, हटाना, सारा काम आप वहां पे कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये अपडेट समझ में आ गया। चलिए दोस्तों अब आपको मैं डिटेल में बताता हूं कि अब आपको यह फीचर्स मिलेगा या नहीं, किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा, इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट होना चाहिए। तो ध्यान से सुनना दोस्तों, क्योंकि बाद में आप लोग बोलते हैं कि सर मुझे ये फीचर्स नहीं मिला नहीं मिला, क्योंकि ये अपडेट सभी लोगों के लिए नहीं, कुछ खास यूट्यूबर्स के लिए। किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा ध्यान से सुनना। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिखा दे रहा हूं लाइव प्रूफ, यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा है चैनल एलिजिबिलिटी, ठीक है, यहाँ पे लिखा है to tag products in your videos and shorts you Must meet the follow below requirements. क्या क्या रिक्वायरमेंट चाहिए, ध्यान से सुनना। सबसे ऊपर में channel is eligible for YouTube shopping, यानी फ्रेंड्स आपको पता होगा कि अगर आपका चैनल मोनेटाइज होगा तो फ्रेंड्स आप अपने यूट्यूब चैनल के एनालिटिक्स में जाएंगे तो वहां पे आपको एक shopping का टैब मिला होगा, यानी अगर आपने shopping वाला फीचर्स आपको मिला होगा या आपने shopping वाले फीचर्स को इनेबल करके रखा होगा तभी आपको यह फीचर्स मिलेगा tag product वाला। इसके अलावा दूसरी एलिजिबिलिटी है, यह जो कुछ कंट्रियों में ही सिर्फ लॉन्च किया गया है, सभी देशों में लॉन्च नहीं किया गया है। जैसे कि दोस्तों यह है सबसे पहले ब्राजील, दूसरे नंबर पे इंडिया, तीसरे नंबर पे यूनाइटेड किंगडम यानी यू के, चौथे नंबर पे है यूनाइटेड स्टेट यानी यू एस। इन चार कंट्रियों में ही सिर्फ अभी यह अपडेट लॉन्च किया गया है, यह फीचर्स को लॉन्च किया गया है। बाद बाकी कंट्रियों में लोग इसका यूज नहीं कर पाएंगे, हाँ प्रोडक्ट को बाय वगैरह कर पाएंगे। और इसके अलावा तीसरी जो कंडीशन है, सबसे खास कंडीशन है, ध्यान से सुनना, channel has more than twenty thousand subscribers, यानी दोस्तों इस फीचर्स को यूज करने के लिए आपके यूट्यूब के चैनल पे बीस हजार सब्सक्राइबर्स की जरूरत है, यानी उससे ज्यादा आपके चैनल पे सब्सक्राइबर्स होने चाहिए। जब आपके बीस हजार सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे तभी आपको यह फीचर्स मिलेगा। जैसे कि दोस्तों मेरे चैनल पे ऑलरेडी बीस हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हो गए तो मेरे चैनल पे यह फीचर्स इनेबल कर दिया गया है। तो आपके चैनल पे जब बीस हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स होंगे तभी आपको यह फीचर्स मिलेगा, यानी यह अपडेट आपको मिलेगा। इसके अलावा है नेक्स्ट है, ध्यान से सुनना किसको मिलेगा किसको नहीं। यहाँ पे लिखा है channel is not an official artist channel, music channel or associated with the music partner. For example, your channel cannot be musical label, distributor, publisher और Vivo। जैसे कि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मान लीजिए आपका एक म्यूजिक का चैनल है, ठीक है दोस्तों, म्यूजिक का चैनल है या म्यूजिक कंपनी का चैनल है, जैसे बहुत सारी कंपनियां हैं ना, जैसे कि जी म्यूजिक हो गया, टी सीरीज हो गया, अगर ऐसा कोई चैनल है, म्यूजिक का चैनल है, सो दोस्तों आपको यह अपडेट नहीं मिलेगा, आपको यह फीचर नहीं मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों मान लीजिए आपका कोई ऑफिशियली आर्टिस्ट चैनल है, यानी आपका आपका एक आर्टिस्ट वाला चैनल है, ऑफिशियली आर्टिस्ट चैनल है, तो भी दोस्तों उस चैनल पे ये अपडेट आपको नहीं मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे, मान लीजिए आपने म्यूजिक किसी का चैनल है, उसके साथ आपने पार्टनरशिप करके रखा है या उसका आपने डिस्ट्रीब्यूटर लेकर रखा है, पब्लिशर है आप, तो भी दोस्तों आपको यह जो अपडेट है, यह फीचर्स आपको नहीं मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों आपका चैनल मोनेटाइज होना चाहिए, जो मैं आपको बता दूं, क्योंकि बहुत सारे लोग बाद में बोलते हैं सर चैनल मोनेटाइज होना चाहिए कि नहीं। आपका चैनल मोनेटाइज होना चाहिए, मोनेटाइजेशन पॉलिसी को फॉलो करता हुआ रहना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा एक चीज और है दोस्तों सबसे खास, आपका यूट्यूब का जो चैनल है ना, जो आपकी ऑडियंस है ना, वो मेड फॉर किड्स नहीं होना चाहिए, यानी आपका जो कंटेंट है वो बच्चों के लिए नहीं होना चाहिए। अगर आपके वीडियो बच्चों के लिए या आपके यूट्यूब चैनल की जो ऑडियंस है वो बच्चों के लिए है, तो भी दोस्तों आपको ये अपडेट नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों जो भी हो, बीस हजार अगर आप सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर लेते हैं और आप यूट्यूब चैनल के मोनेटाइजेशन पॉलिसी को फॉलो करते हैं और आपका चैनल मोनेटाइज है, सो दोस्तों कोई टेंशन नहीं है, आप अपने यूट्यूब चैनल पे अर्निंग को बहुत ज्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। सच कहूं तो दोस्तों ये अपडेट बहुत ही अच्छा यूट्यूब ने लॉन्च किया है और अगर आप मेरे वीडियो में comment करेंगे ज्यादा से ज्यादा तो मैं नेक्स्ट एक वीडियो बना दूंगा कि इस अपडेट फीचर्स को आ, कैसे यूज करना है, यानी किसी भी अपने यूट्यूब के वीडियो में किसी प्रोडक्ट को टैग कैसे करना है। I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी, अपडेट भी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.